इस video में मैं आपको बताऊंगा friends कि अगर आपने Facebook में किसी post को Draft Me save कर दिया है, यानी कि दोस्तों जब आप किसी को post को करने वाले थे लेकिन बाद में आपने उसे Draft Me save कर दिया है, तो अब आप Draft Me save किए हुए post को कैसे ढूंढ सकते हैं, यानी कि आप कैसे उसे फिर से देख सकते हैं। तो ये जानने के लिए आप इस video को शुरू से लास्ट तक देखिएगा। और अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाले नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल के ऑप्शन पर जरूर क्लिक कर दीजिएगा। चलिए video को स्टार्ट करते हैं। तो, तो उसके लिए आपको आ जाना है Facebook में। Facebook में आ जाने के बाद फ्रेंड्स एक post को आपको फिर से Draft Me ऐड करना होगा, उसके बाद ही आप पुराने Draft Me save किए गए post को देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स अब आपको क्या करना है कि आपको यहाँ से जो है कुछ भी टाइप कर देना है। जैसे एग्जांपल के लिए मैं यहाँ पर सिर्फ हाई टाइप कर देता हूँ। उसके बाद फ्रेंड्स आपको बैक बटन पर क्लिक करना है और बैक बटन पर क्लिक करके आपको यहाँ सेव एज ड्राफ्ट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको एक नोटिफिकेशन आएगा, जैसा आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन आ चुका है। अब फ्रेंड्स आपको इस नोटिफिकेशन पर क्लिक कर देना है। नोटिफिकेशन पर क्लिक करने के बाद एक बार आपको बैक बटन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद एक बार आपको फिर से बैक बटन पर क्लिक कर देना है। तो उसके बाद आपने जितने भी post को Draft Me ऐड कर रखा होगा वो सारे post यहाँ पर आ जाएंगे। तो आप देख सकते हैं वो सारे Draft Me save किए गए post यहाँ पर आ चुके हैं। तो, तो इस तरीके से आप Facebook में Draft Me save किए गए post को देख सकते हैं, यानी कि उसे आप ढूंढ सकते हैं। उम्मीद करते हैं ये video आपको पसंद आया होगा। अगर video पसंद आया है इसको लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।